Hey everyone, this is Chanji Dinani, welcoming you to Magnet Brains and in today's video we are going to begin with the explanation of the second half of this story. हम अल्रेडी देख चुके हैं the explanation of the very first half, that is हम यहां तक जानते हैं इस टोरी के बारे में, कि कैसे यहां पर बात हो रही है Mr. Frempton Natal की, जो की एक nervous disorder से suffer कर रहे हैं, वो anxious हैं, worried हैं, tension में हैं और उसके treatment के लिए वो अपनी city life छोड़कर rural retreat के लिए जाते हैं. नो वेन यह जो बात हैं वो अपने sister को बताते हैं, तो his sister is like I know that you would not talk to any human being there, और इस बज़े से तुम अकेले रहोगे और loneliness में और ज्यादा वर्स होती जाएगी तुमारी condition, तो बेटर यह होगा कि मैं जिन लोगों को जानती हूँ, बिकाज उनकी sister जो वो चार साल पहले तक यही रहती थी, in that rural area, तो वो बोलती है, जितने लोगों को वो जानती है, उनका letter of interaction भी इनको देगी, ताकि वो उनसे बातचीत करें, अखेला फील ली करें वहाँ पर, and there are people who were very nice in that category, and that's why he also gets those letter of introduction from his sister, and then he reaches a rural area. अब वहाँ पे वो इन ही letter में से एक Mrs. Sepleton है, जिनकी बात की गई है, उनके घर पहुचते है, Mrs. Sepleton busy है, तो उनकी niece है, 15 साल की, her name is Veera, जिसके बारे में भी हम देखेंगे, in the second half, first half में नहीं बता था नाम इनका, वो जो है, इनको बातचीत करती है, उनको बोलती है, मेरी aunt को थोड़ा time लगेगा नीचे आने में, till then you know, आपको मुझे जेला पड़ेगा, let's just talk, और इसी बारे में, क्या होता है, जब इनको लगता है, वीरा को या इस लड़की को लगता है, कि बहुत देर तकी वो silence हो गया, बात सी इतनी हुए है, तो she initiates, और वो पूछती है, कि whether आप इधर की लोगों को जानते हो किया, या कित्ते सालों से जानते हो, तो यहाँ पे जो फ्रेम्टन हो बताते हैं, कि वो बिलकुल भी, कि मतलब बहुत कम होगा एक दो इनसान जिसको जानते होंगे, because वो यहाँ पे नहीं रहते थे, उनकी sister थी चार साल पहले हां रहती जिन्हों नहीं यह सब बताया है, तो इस पे इनको लगता है नीज को, कि येस मतलब यह मेरे आंट को भी बिलकुल अच्छे से नहीं जानते हैं, हमें भी अच्छे से नहीं जानते, तो वो फिर इस बारे में पूछती है, Mr. Frampton से कि आपको को यह चीज अजीब नहीं लग पहले गए थे, तीन साल पहले, बट वो अभी तक वापस नहीं आए हैं, वो किसी दलदल में, बॉग में फस गए थे, उनकी बोडी इस भी रिकवर नहीं हुई, और मेरी आंट जो है, वो इसी होप में हैं कि वो लोग इसी विंडो से वापस आएंगे, तो यहां तक की बा वो आगे की स्टोरी बताती है, कि मेरी जो आंट है बिचारी, वो उनको हमेशा ऐसा लगता है, कि किसी ना किसी दिन तो उनके हस्बेंट, उनके जो ब्रादर्स है, वो वापस आएंगे, दे एंद लिटल ब्राउन स्पेनियल, तो इसी विंडो से आएंगे, तो मेरी आंट को ओपन रखती है, that is why the window is kept open every evening, till it is quite dusk, और इसी लिए जब तक अंधेरा नहीं हो जाता थोड़ा, तब तक वो इस विंडो को खोल कर रखती है, कि भाई, वो लोग यही से वापस आएंगे, poor dear aunt, she has often told me how they went out, her husband with his white waterproof coat over his arm, तो वो बोलती है, मेरी बिचारी आंट, बिचार से, तो वो बोलती है, मेरी poor aunt, हमेशा मुझे बताती है, कि कैसे उनके husband, जो है, वो अपने waterproof white color के coat के साथ गए थे, and Ronnie, her youngest brother, singing Bertie, why do you bound, as he always did to tease her, और कैसे उनका जो छोटा भाई है, जिसका नाम है Ronnie, वो हमेशा यह गाना गाता रहता था, Bertie, how do you bound, यह इसलिए गाना गाता था, क्योंकि इससे वो परिशान करता था, tease करता था, कि इसको, मिस्स सेपल्टन को, तो इस तरीके से वो यह गाना गाता रहता था, because she said it got on her nerves, because उनको यह गाना बिलकुल पसंद मी आता था, उनको बहुत ज़ादा अजीब लगता था, frustrating लगता था, annoying लगता था, तो इनका जो ब्रादर है यंगव रगव हमेशा यह गाना गाता रहता था, तो इस तरीके से वो बताती है कि मेरी पूर आंट जो है, वो बताती है कि इसे तीन साल पहले उनके husband with a white coat, that is waterproof coat, और उनके छोटा भाई जो हमेशे गाना गाता रहता था, वो कैसे गए थे और अभी तक वा आपस आ जाएंगे, do you know sometimes on still quiet evenings like this, I almost get a creepy feeling that they will all walk in through that window, फिर यहां पर यह जो नीज है वो बोलती है फ्राम्टन को, कि आपको पता है कि कभी-कभी उरो ऐसी जब शान्त होती है और ऐसी evening शाम का टाइम हो जाता है, तो मुझे कभी-कभी ऐसी creepy सी ऐसी अजीब सी और इसी डरा मुझे feeling आती है, तो इस तरीके से वो यह पूरा description देती है, उनकी family के बारे में कैसे उनकी aunt wait करी है और इसी लिए इस window को उनों ने open रखा है, तो अब थोड़ी-थोड़ा समझ आ रहा है हमको कि इस chapter का नाम दो open window क्यो रखा है, clear, अब हम देखते हैं कि second half जो है उसमें story क् या फिर क्या हम, you know, summarize ways में देखेंगे कि what are the points that would be covered in the second half, clear, all right, Mrs. Sapleton comes down at last and inadvertently confirms her niece story, अब यह जो चीज है, यह पहली चीज है जो हम देखेंगे इस पुरे part में, वो क्या है, finally Mrs. Sapleton नीचे आएंगी, दूसरी बात, वो accidentally story को proof कर देंगी, जो niece ने सुनाई है, अब हो confirm कैसे करत यह accidentally कैसे होता है, वो सब हम चीजस में देखेंगे, but yes, कहीं ना कहीं, वो you know, एक तरीके से seal लगा देती है, story पे कि हाँ, यह बिल्कुल सही है, और वो confirm कर देती है, तो Frampton अटेल is like कि हाँ, उनको लगता है, सच्ची में इनके जो husband है, उनके भाई जो है, वो अभी तक ल यानि की जो Mrs. Sapleton है, उनको अपनी ailment, अपनी बीमारी के बारे में बताते हैं, कि किस तरीके से वो क्या चीज से सफर कर रहे है, डॉक्टर ने क्या एडवाइस किया है, वो क्यों मिलने आए, इस तरीके से वो सारी बाते जो हैं, किसको बताते है Mrs. Sapleton को, next is, through the open window, he can see things that worsen his nerves, पर ऐसा कुछ होता है, जो कि related है, open window से, जो कि हमारे chapter का ही नाम है, कि वो इनकी condition को और ज़्यादा खराब कर देता है, अब वो क्या होगा, वो तो हम देखेंगे later in the story, तो ये तीनों चीजे हैं, जो कि summarized way में given है, that we are going to see in detail in this particular part, clear, all right, so now let's just begin कि exactly आगे story में क्या होता ह She broke off with a little shudder, कौन? Mrs. Seppleton, finally वो नीचे आ जाती है, and she broke off with little shudder, shudder मतलब ऐसे हिलना, थोड़े shoulder की जो movement होती है, कि हम ऐसे करके बात नहीं करते हैं, पता नहीं, इस टाइप का जो होता, उसे shudder कहते हैं, तो ये वाले movement में वो जल्दी जल्दी आती है, because वो लेट हो गई है अपने इत्ती देर से वेट कर रहे हैं, जो ये Mr. Frampton है, तो इस तरीके से वो आती हैं, थोड़ा, you know, hill दूलते हुए, it was a relief to Frampton when the aunt bustled into the room with a whirl of apologies for being late in making her appearance, तो जैसे ही वो आती है, बसल का मतलब होता है, enter the room noisily, बहुत जल्दी जल्दी आना आवास करते हुए, whirl of apologies means many apologies, whirlpool जो है, that was something, बहुत जदा relieving था, यानि relaxing था for Frampton, बड़ा उनको relaxed feel होता है, जैसे ही Mrs. Sapleton आती है, बहुत जल्दी जल्दी रश करते हुए, room में आवाजे करते हुए, और वो माफी मागने लगती है, कि से Frampton से, कि sorry मैं अती देर से आई हूँ, you know, मैं अपने आपको present करने में यहाँ पर इत्ती लेट हो गई, I hope Veera has been amusing you, she said, अब Veera कौन है, यही है वो girl, who is 15 years old, knees of, you know, Mrs. Sapleton, जो की इनको पूरी स्टोरी चुनाती है, tragedy के बारे में everything, तो कौन है Veera, Veera is the name of that particular girl, तो अभी तक हमको सारे characters समझ आ गए है, number one is Frampton Natal, number two is Mrs. Sapleton, number three is Veera, that 15 year old girl, clear, तो व बोलती है कि मैं आशा करती हूँ, I just hope कि Veera जो है वो आपको entertain कर रहे थी, बोरनी कर रहे थी, she was like taking care of you, interact कर रहे थी आपके साथ, she has been very interesting, said Frampton, Frampton बोलते है, हाँ यह बहुत interesting है, यह बहुत interesting बाते करती है, obviously उसने पूरी स्टोरी सुनाई थी, तो this is how वो entertained थे, उस पको बो directly from shooting and they always come in this way, तो वो बोलती है कि मैं आशा कट्टी हूँ, I hope कि आपको यह, you know, window से कोई issue नहीं है, कि window बहुत बढ़ी है, October का मन्त है, तो you know, problem हो सकती है, कि बहुत हवारी है and all, तो वो बोलती है, कि I hope आपको, you know, इस window के open रहने से कोई problem नहीं है, कोई फर्क नहीं पड़ है, कि आप open window से problem नहीं आपको, because मेरे husband और जो भाई है, वो कभी भी any moment यहीं पे आएंगे घर पे, तो वो इसी जगह से आते हैं, यानि इसी वे से इस window के थू आता है, तो जो लिखा था ना, point कि accidentally वो confirm करती है, this is the way, यानि कि उन्होंने यह नहीं बोला, कि मेरे husband जो है, य है, और फिर वो जो है, यहीं से वापस आते हैं, और ऐसा मेरी aunt को लगता है, कि वो वापस आएंगे, तो वो यहीं चीज़ बोलती है, तो accidentally यह story confirm हो जाती है, यानि कि वीरा ने जो कुछ भी बोला, वो सच था, वो tragedy जो है, बिल्कुल सच है, clear, ऐसा किसको समझ ज़ जाता ह Frampton को, they have been out for snipe in the marshes today, so they will make a fine mess over my poor carpets, so like humane fork, isn't it, तो वो बोलती है, कि वो लोग जो है snipe के लिए भार गये in marshes, साहिप क्या होता है, water bird that lives in marshes, तो यह एक bird होती है, शूट करने गये हैं, कि इसको एक bird को, ठीक है, तो वो बोलती है, कि वो इस bird के लिए गये हुए है, और कि आप वो वापस आएंगे, तो obviously वो मेरे पूरे कार्पेट पे mess कर देंगे, यानि पूरे गंदे से आएंगे उनों मिट्टी में, तो अंदर एंटर करेंगे, कार्पेट पूरा गंदा हो जाएगा, और यह चीज़ जो है, आप लोग करते हैं, men folk, यानि कि पूरा जो एक community, every male gender does this, कि वो भजादा गंदिकी कर देते हैं, घर में आते हैं, उनको फाइव फाइव पसंद नहीं आती है, समझ नहीं आती, ऐसा कौन बोलती है, Mrs. Seppleton, कि आप लोग जो हैं यही करते हैं, तो मेरे husband और और जो मेरे ब्रदर आएंगे, वो भी पूरा mess कर देंगे, स्का इस तरीके से, Mrs. Seppleton, जो है, वो बोलती जाती, बात्चीत करती जाती हैं, लाइक, शी राटल, राटल मतलब वेंट उनको बड़ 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 करना, तो शी जस वेंट आउन बड़ जो हैं, बड़ी खुशी से, वो बताती हैं, बड़ी खुशी से, वो बताती हैं, अब the scarcity of birds, और कैसे birds की कमी आगे, विकाज वो बड़ को ही शूट करने का है, तो कैसे birds जो है, वो मिलनी रही हैं, there are very few birds, no birds, or very few, scarcity का मतलब होता है, बहत कमी हो जाना, राइट, and the prospects for duck in the winter, prospect का मतलब होता है, possibility, और ducks भी जो हैं, वो बिंटर में मिलना बड़ी मुश्किल होती है, तो इस तरीके से वो यूनों बताते जाती है, अपनी बाते करती जाती है, किस से, फ्राम्टन से, to फ्राम्टन, it was all purely horrible, but फ्राम्टन को बड़ा मजा नहीं आ रहा था, कि अरे वहाँ वाँ वाँ की दीछी बाते करें, तो उनके लिए सारी चीज अपड़ी horrible थी, उनको बि ही नहीं कहीं बहुत साथ, horrible होती जारी थी, इनको डराव नहीं होती जारी थी, किस के लिए, फ्राम्टन के लिए. He made a desperate but only partially successful effort to turn the talk on to a less ghastly topic. He was conscious that his hostess was giving him only a fragment of her attention and her eyes were constantly straying past him to the open window and the lawn beyond. तो यह जो थे फ्राम्टन वो पूरी कोशिश कर रहे थे, बिलकुल अपनी मर्जी से desperately पूरी कोशिश कर रहे थे, but yes, वो partially ही successful हुआ, थोड़ा बहुत ही successful हो पाते हैं, और वो क्या कोशिश कर रहे थे, कि वो यह जो ghastly topic था, यानि बहुत ही बख्वास सा topic चल रहा है, very horrible जो यह discussion चल रहा था, उससे वो topic को change कर सके, but yes, वो पूरी कोशिश करते है, but वो थोड़े से ही successful हो पाते है, and he was conscious that his hostess was giving him only a fragment of her attention, और उनको ही समझ आ रहा था, कि Mrs. Sapleton सिरिफ थोड़ा भूत ही ध्यान दे रहे है, fragment यानि कुछ पाट अटेंशन का, तो सिरिफ थोड़ा भ असलब होता है, moving, यानि कि पूरा time constantly, continuously, जो यह सेपलटन है, वो क्या कर रही थी, वो देख रही थी उस window की तरफ, जो की सीधे सीधे फ्राम्टन के पीछे थी, ठीक है, उस window को वो देख रही थी और उस window के बाहर जो lawn था, बस वो उसी को देख रही थी, और उनका पूरा साल पहले ही सब कुछ हुआ था, वीरा ने बताया इनको, राइट, तो वो यही सोच रहे थी कि कितना ज्यादा अनफॉर्चनेट है, कितने बदकिस्मत है वो, कि वो इसी दिन आना था उनको मिस्स सेपल्टन के घर, जिस दिन ये ट्राजिक अनिवर्सरी है, जिस दिन, या excitement, and avoidance of anything in the nature of violent physical exercise, announced Frampton, who labored under tolerably widespread delusion, that total strangers and chance acquaintances are hungry for the least detail of one's ailments and informities, their cause and cure, तो क्या होता है? मैं Frampton फिर अपनी बातचीत कर रहे हैं, मिस्स सेपल्टन से और वो बोलते हैं, कि डॉक्टर ने मुझे ये बिलकुल order किया है, या मुझे डॉक्टर ने ये चीज प्रिसक्राइब की है, कि मुझे complete rest करना है, मुझे बिलकुल आराम से इनो अपनी life जीनी, थोड़ी peacefully rest करन है, मुझे बिलकुल ऐसा हॉच-पॉच या भगधा टेंशन नहीं लेना है, बिकस ओविसलिए अट इस गोई तो बहुत जादा दुखी हो जाए, बहुत जादा डर जाए, तो कोई भी ऐसी चीज उनको नहीं करनी है, और नेचर में कोई बिलकुल ऐसी चीज है, जो जिस पर बहुत जादा प्रेशर लग रहा है, बहुत जादा एफॉट डालने पड़ रहे है, ऐसा फिजिकली मुझे कोई भी काम नहीं करना है, तो यह सारी चीज़े जो हैं, वो बिलकुल भी सहन नहीं कर सकते हैं, और डॉक्टर ने उनको मना किया, यह सब चीज़े सुन करने के लिए. बढ़ गलती से जान पहचान हो गई, ऐसे लोग जो हैं, अर हंगरी फोर दे लीस डीटेल ऑफ वन्स, एल्मेंस, और इंफर्मिटीज देर कॉस इन क्योर, वो लोग बिलकुल लीस्ट इंटरस्टेट होते हैं, ना कि बराबर इंटरस्टेट होते हैं, किसी के भी बिलकुल you know, ailments या informities, यानि जो भी problem है, जो भी बीमारी है, उसको जानने के लिए, so relating to health, complaints of sickness or weakness, यानि कोई भी अगर अपनी तवित के बारे में बता रहा है, कि मुझे ये problem है, ऐसे complain कर रहा है, वो चीजे उसका कैसे treatment होगा, cure और cause, और वो क्यो हुई है, ये सब चीजे जानने के लिए कोई भी stranger या chance acquaintances सबसे कम hungry होते हैं, यानि सबसे कम interested होते हैं, और यही चीज जो है, सोचते हुए, पूरी कोशिश कर रहे थे, कि वो बताए मिस्स सेपल्टन को कि उनकी क्या condition है, done, all right, on the matter of diet, they are not so much in agreement, he continued, फिर वो बताते हैं कि उन्हों बिलकुल ये जो diet वगेरा ह है मेरी, या जो कुछ भी मैं follow कर रहा हूं, उसमें बिलकुल भी एक same similarity नहीं है, यानि यानि मेरी तबयत है, या मुझे जो prescribe किया गया है, वो सारी चीज़े एक साथ नहीं जाती है, no, said Mrs. Seppleton, in a voice which only replaced a yawn at the last moment, और एक दम से वो बोलती है, no, यानि कुछ तो उन्हों ने क्लास्रूम में, जब टीचर पढ़ा रही होती है, और हमें बिलकुल भी इंटरस्ट नहीं होती है, तो हम यान करते रहते हैं, वो बास ही है जाती है, कई बार पकड़े भी जाता है, तो इस तरीके से प्रूफ हो जाता है, कि वो बिलकुल भी, you know, कैसे, बिलकुल ऐसे बा पर इसका रीजन यह नहीं था, कि फ्रेम्टन जो बोलों जो उस पर वो अलोट हो गई, अटेंटिफ हो गई, कि अरे उनको कुछ ऐसा सुनाई दे गया, जिस पर उनको ध्यान से, you know, सुनना चाहिए, here they are at last, she cried, वो एकदम से बोलती है, रे फाइनली यह लोग आ गए, बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि completely आँखों तक, you know, मिटी में भरे हुए हैं, तो यह कौन थे, यह थे उनके husband, उनके brothers, जिनकी बात हो रही है, जो तीन साल पहले अल्रेडी नहीं थे दुनिया में, यानि कि ऐसा कुछ पता चल रहा है कि घोस्ट जैसे आ गए हो, या फिर उन इसलिए वो बिट्टी में भरे हुए है, फ्राम्टन शिवर्ट स्लाइटली और तौर्ड्स अनीज विदा लुक इंटेंड़ तू कन्वे सिंप्थेटिक कॉम्प्रिहेंशन, पहले मीनिंग समझ लिते हैं, सिंप्थेटिक कॉम्प्रिहेंशन मीन्स अंडेस्टांडिंग यानि किसी को समझना या फिर उनके सेंटिमेंट्स को समझ पाना, एंपथाइस करना, उसे कहते हैं कॉम्प्रिहेंशन या सिंप्रिहेंशन, इसका मतलब यह हुआ कि जैसे आंट बोल रही हैं कि आ गए फाइनली उनों मेरे हस्बेन वगरा, यानि कि वो उनको समझ पा रहे हैं, वीरा की तरफ देखते हैं, विता लुक जो कि बता रहा है कि वो बहुत ज़्यादा बुरा फील कर रहे हैं, सेपल्टन के लिए कि वो अपने हस्बेंट और इन सब को देख रहे हैं, यानि बिकस शीहा, शीज इन शॉक, देखते हैं, बट वीरा जो है वो खिड़की क बट विद दाट हॉरर कि जैसे वो बहुत ज़्यादा डर गई हो, इन अ चिल शॉक अफ नेमलेस फियर, फ्रैम्टन स्वंग राउंड इन सीट और लुक इन देख रहे हैं, और यह चीज जब वो वीरा को देखते हैं, कि वो डरी हुई है, विंडो की तरफ देख रहे हैं तो वो भी एक तरीके से युनो थोड़ा चिल, यानि कि वो एक खुदा ने जब डर लगता है, तो एक कपकपी से होने लगती है, उसके बारे में बात हो रहे हैं, शिवर करने लगते हैं, अब इसका नमतलब क्या था, इस डर का नाम क्या था, वो तो फ्रैम्टन को भी नह लगता है, तो इस तरीके से तीनों के पास बंदूख है, पर एक है, जिसके पास एक पास बंदूख है, पर एक है, जिसके पास, एक और चीज है, जो कि एक एक अडिशनल बर्डन है, यानि एक और चीज का वो भार उठा के चल रहे हैं, और वो था, उनके पास एक वाइट कलर का कोट है, विच वाग ओवर इस शोल्डर स्पर लटका के रखा था, इस तरीके से तीन लोग जो है, वो वो विंडो के बाह इन देन होर्स यंग वोईस चांट याउट ओफ तर डशक, अब क्या होता है, एक बहुत ही टायर ब्राउन स्पेडियल यानि की बहुत ही थका हुआ सा ब्राउन कलर का डॉग जिसका नाम है स्पेडियल, स्पेडियल का मतलब होता है टाइप ताइप अव डॉग ठीक है, बिना आवास किये हुए वो घर की तरफ आ रहे थे and then a horse young voice chanted out और वैसे एक बहुत हाश सी बहुत रफ सी आवास बहार आती है I say Bertie why do you bound तो हम जब यूनों यह देख रहे थे second half के end first half के end में कि कैसे वो बताती है कि उनके husband है जिसके पास white color का coat था वो उसके साथ गए है Sapleton की जो नीज है वो पताती है कि कैसे उनके आंट ने बताया था ठीक है एक वो चीज प्रूफ हो रही है दूसरी बार वो डॉक की बात हुई थी तो spaniel आ रहा है then third thing कि वो Ronnie जो इनका younger brother है वो हमेशा गाना गाता रहता था I say Bertie why do you bound तो यह सारी चीज़े वैसी हो रही थी जैसे कि इनकी नीज ने बताई थी this means यह बहुत जादा डरावना सीड होगा उस वक्रांटन के लिए कि कैसी तीन साल पहले जो लोग गए थे उनकी bodies भी नहीं मिली वो लोग आश तक नहीं आए और आज वो बापस आ रहे हो और वही सारी चीज़े हो रही है जैसे कि इनकी नीज ने उनको explain की थी so yes this would be very horrible very you know like scary for Frampton let's see कि उनका इस पे reaction क्या होता है all right so इसके साथ start होता है the third part of the chapter in which we are going to cover what else can Frampton do but beat a hasty retreat यानि की यह जो retreat थी उनकी peaceful जगे पे वो रहने गये थे इतने rush में गये थे यानि की बहुत हरी में गये थे इसी को कहा गया है hasty और इस तरीके से वो you know क्या कर सकते है मतलब वो गये किस के लिए थे peace के लिए ठीक है irony देखो गये थे वो शान्ती के लिए बट इनको यहां पर ऐसा scary सा बिलकुल experience होता है तो किस तरीके का उनका यह जो nervous disorder है वो treat हुआ होगा that we can imagine right second thing it had he seen a ghost question mark क्या उन्होंने ghost को देखा है because वो जो लोग थे वो तीन साल पहले गये थे वो सच में विंडो से आ रहे थे वही पूरा description था appearance था जो कि वीरा ने explain किया था it means क्या उन्होंने यानि फ्राम्टन ने सच में भूत को देख लिया था या ghost को देख लिया था the knees does have a knack for explaining and uncanny coincidence अब uncanny का मतलब होता है unnatural unexpected or strange event और यहां knack का मतलब होता है clever trick यानि कि यह जो वीरा है जो नीज है उसके पास एक बहुत ही clever clever सा तरीका एक बहुत ही चालाकी से वो reason देती है एक unexpected event का अब वो unexpected event क्या है वो strange चीज क्या होती है वो भी हम देखेंगे and also वो जो वीरा है वो किस तरीके से cleverly इस चीज को समझाती है वो भी हम यहां पर समझाएंगे clear all right so Frampton grabbed wildly at his stick and hat the hall door the gravel drive and the front gate were dimly noted stages in his headlong retreat यानि कि यहां पे शायद आगे थोड़ा का missing है कि Frampton जो है वो एक दम से अपनी stick उठाते हैं अपनी hat उठाते हैं और एक दम से भागते हैं किस जगा पे the hall door यानि कि जो hall का door entrance है वहां पे भागते हैं फिर आगे gravel drive यानि पत्थरों का road बना हुआ है वहां भागते हैं and the front gate were dimly noted stages in his headlong retreat और जो यह इतनी तेज़ तरीके से भागता है बिल्कुल speed में बिल्कुल भागते हैं यह फ्राम्टन तो एकदम से hall का door फिर बिल्कुल वो पत्थर आला जो gravel drive पत्थर बिचे हुए वहां पर और उसके बाद जो front gate है main gate होगा घर का वो सब चीज़े बिल्कुल ऐसी dimly यान to run into the hedge to avoid imminent collision और वहां पर एक cyclist यानि cycle से लाते हुए person आ रहा था और उसको एकदम से hedge की तरफ यानि कि रोड पे चल रहा होगा और उसको एकदम से turn करके garden की तरफ मोडना पड़ा नहीं तो imminent यानि जो होने ही वाला imminent means almost certain to happen very soon जो एकदम से collision टक्कर होने वाली थी वो हो जात नहीं आ रहा था और obviously कोई भी ऐसी करेगा जब आपको पता सब्सक्राइब भूत है spirits है तो आप भी वहीं से भागोगे तो इस तरीके से फ्रैम्टन का यह जो बोल सकते हैं यह जो incident होता है उसी को कहा गया है uncanny incidents या coincidence यानि जो strange event होता है here we are my dear said the bearer of the white Macintosh coming in through the window white Macintosh का मतल मतले हम finally आ गए हैं और उनके हाथ में क्या था एक Macintosh white color का code तो यह कौन थे यह थे मिस्स सेपल्टन के husband coming in through the window और वह कहां से आते हैं उसी खिड़की से आते हैं वहीं विंडो से जो की open करके रखी गई थी who was that who bolted out as we came up तो वो बोलते हैं वो कौन था जो इसती यूरो स्पीड से बिलकु ले घदम से चला गया जैसे हम आए मदब यह जो देखते हैं वो फ्रैम्टन को क्यों भाग जाता है इनको देखकर तो उसी वक्त वो चले गए और obviously जानते नहीं थी फ्रैम्टन को वो पहली सा इंसान था और यह जो है यहां पर आया हुए थे उनका नाम किया था Mr. Nattel, he could only talk about his illness and dashed off without a word of good boy, goodbye और apology when you arrived, और फिर Mrs. Eppleton बोलती है कि बस वो आये अपनी बीमारी के बारे में बात की, पनी illness के बारे में बात की और फिर बिलकुल apologize भी नहीं किया यह goodbye भी नहीं बोला कि sorry बोलते हैं कि sorry मुझे जल्दी जाना पड़ेगा या फिर bye-bye, take care, इस तरीके से विश करके भी नहीं गया और एकदम से भाग के चलेगा, dashed off यानि एकदम से speed में निकल जाना, जैसे कि आप लोग आए आपको देखके इस तरीके से भाग के चलेगा, तो obviously यह चीज Mrs. Seppleton क कि उन्होंने किसी भूत को देख लिया हो, यानि कि यह कोई भूत भूत नहीं थे, यह सची में नॉर्मल इंसान थे और वाजी के दिन शूट भूट करने के लिए गए थे, नीज जो वीरा थी, उसने क्या किया, उसने एक स्टोरी कुक अप करके सुनाई थी किसको Mr. Natal को, I expect it was the spaniel, said the niece calmly, he told me he had a horror of dogs, और नीज क्या बोलती है, मुझे लगता है कि यह because of the spaniel, यानि dog की वाज़े से हुआ होगा, कि जैसे उसने spaniel को देखा होगा, तो इसलिए वो भाग गए होंगे, क्योंकि उन्होंने मुझे बताया था, कि उनका एक बहुत जादा जादा यह डर was once hunted into a symmetry, somewhere on the banks of the Ganges, by a pack of dogs, and had to spend the night in a newly dug grave, तो वह बोलती है कि एक बार ऐसा हुआ था, मुझे Mr. Natal ने बताया, कि उनके पीछे dogs पढ़ गए थे, hunted मतलब dogs जो उनके पीछे पढ़ गए थे, कहां पर into a symmetry, symmetry means a graveyard, जहां पर लोगों की bodies डिक करके उन्हों रखा जाता है, तो वह वहां पर ये भागते भागते पहुच गए, and somewhere on the banks of Ganges, जहां पर मतलब गंगा के बांक पर, यानि गंगा रिवर के किनारे कहीं प एक symmetry बनी हुई है, वहां पर ये पहुचे, by a pack of dogs, जहांनी group of dogs, ठीक है, तो group of dogs जो है, उनके पीछे पढ़ गए थे, hunt कर रहे थे, इनको ये वहां पहुच गए, कहां symmetry में, and had to spend the night in a newly dug grave, और उनको पूरी रात कहां बितानी पड़ी, एक जुन नई ग्रेव बिलकुल डग की जई थी, किसी body के लिए वहां पर उनको सोना पड़ा, and he spent his complete night there, with the creatures snarling, grinning, foaming, just above him, और ये सब dogs जो है, वो जस्ट उनके ऊपर पूर Can anyone lose their nerve, and obviously ये चीज जो है किसी के साथ भी होगी, तो किसी की भी दिमागी हालत है, वो खराब हो जाएगी, किसी को भी annoy करेगी, ये चीज इरिटेट करेगी बहुत extreme level पे, इसलिए वो शायद spaniel को देखका डर के भाग गए, clear, यानि यहां वीरा ने Mr. Natal को कुछ और स्टोर करेटी थी, वो यही थी, कि किस तरीके से वो, you know, short notice में उसी वक्त, immediately इतनी different stories को कप कर लेती थी, जो बड़ी interesting होती थी, और कोई भी believe कर ले, किस तरीके से वो open window पे based story बनाती है, because वो देख लेती है, कि क्योंकि Mr. Natal, इनकी पूरी family को जानते तो थे नहीं, right, उनको कुछ कुछ भी नहीं पता था, तो वो कुछ भी बोलती है, तो मान लेते, किस तरीके से वो उनको यह story सुनाती है, scary सी, उनका मजे लेती है, वो believe भी करते है, वो लोग वैसे ही वापस आते है, और किस तरीके से वो यहां इनको पूरूफ करती है, कि Mr. Natal को डर था, डॉक्स का, इसलिए वो spaniel से डर के भाग गए, so there was nothing true in the story, कुछ भी नहीं था, बस open window पे बेस एक जो story सुनाती है, जिससे Mr. Natal की शायद और हालत खराब हो गई होगी, विजारे ठीक होने आय थे, और और हालत खराब हो गई उनकी, इस तरीके से यह story proof होती है, कि क्यों open window नाम दिया ग पूरी story revolve भी करती है, उस open window पे, किस तरीके से उस पे open window पे बेस story वीरा सुनाती है, कैसे Mrs. Sapleton उसकी बात करती है, then कैसे Natal open window पे होरी चीजों से ही डर के भागते है, और कैसे उस open window से ही लोग enter करते है, और फिर वीरा एक और story कुक अप करती है, ठीक है, अब यह जो सुना रही थी, और Mr. Natal है, वो बिना कुछ, you know, finalize करें, बिना कुछ पूछे होने Mrs. Sapleton से पूछना चाहिए था, and then he could just believe on these things, but yes, जैसा जैसा अवीरा ने बोला, वैसे वैसे वो समझते गए, दूसरी बात, अगर आपन को कोई भी issue होता है, कोई भी problem होती है, हम कुछ भी illness सुनाएंगे, तो उससे कुछ हो सकता है, बहुत से लोग होते हैं, जैसी कि हाँ पर भी हुआ, तो बहुत ही funny सी स्टोरी थी, ज्यादा कुछ deep में नहीं था, ये स्टोरी में, but yes, this is how this chapter ends, I hope आपको समझ आया होगा कि कुछ भी ऐसा नहीं था, वीरा ने जो कुछ भी सुन के तो यहां से एंटर करेंगे, so this is how this chapter ends, I hope आपको ये स्टोरी जोए पर इंटरिस्टिं लगी होगी, and as you found out की exactly क्या हो रहा था in this chapter, there were many, many difficult words, but I hope आपको सब के भी निंग क्लियर हो गाए होगे, चली है ने नेक्स वीडियो, we are going to meet very soon with the next topic, till the end, take care of yourself, और ये स्टोरी की न